नमस्कार, मैं हूं अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आप सभी का स्वागत है। नजर डालते हैं पंचांग पर।
शनिवार 23 मार्च 2024, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1946, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास रमजान 12, अयन उत्तरायण, ऋतु बसंत, मास फाल्गुन, पक्ष शुक्ल।
बताते हैं आपको आज कौन सी तिथि है और पंचांग के मुताबिक यह आपके लिए क्या फलदायी है।
शुभ तिथि त्रयोदशी जया संज्ञक तिथि प्रातः सात अठारह तक, तदंतर चतुर्दशी रिक्ता संज्ञक तिथि रहेगी। त्रयोदशी तिथि में यात्रा, प्रवेश, युद्ध, वस्त्र, अलंकार व अन्य मांगलिक कार्य यज्ञोपवीत को छोड़कर सभी शुभ होते हैं, पर चतुर्दशी तिथि में सभी शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं है।
जानिए पंचांग के अनुसार आज कौन सा नक्षत्र है, नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, ये क्या फलदायी हो सकते हैं।
नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र संपूर्ण दिवारात्रि है। पूर्वा फाल्गुनी में नक्षत्र में बंधन, कठिन, क्रूर, कारीगरी, कूट कपटता, युद्ध व चित्र संबंधी कार्य सिद्ध होते हैं। शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं कहे गए हैं।
पंचांग में आज के योग पर नजर डालें तो आज कौन-कौन से योग बन रहे हैं, इनमें विशिष्ट योग कौन सा है, ये भी आपको बताते हैं।
योग शूल नामक नैसर्गिक अशुभ योग शाम सात चौंतीस तक, तदंतर गंड नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। शूल की प्रथम पांच घटी व गंड की प्रथम छह घटी शुभ कार्यों में त्याज्य है। विशिष्ट योग रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग संपूर्ण दिवारात्रि है। करण तैतिल नामकरण प्रातः सात अठारह तक, तदंतर गर्भ वणिजादिक करण क्रमशः है।
नजर आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों पर भी डाल लेते हैं।
व्रतोत्सव आज त्रयोदशी तिथि की वृद्धि हुई है।
और अब जानिए ज्योतिषियों के मुताबिक पंचांग में चंद्रमा की स्थिति क्या रहने वाली है। राहुकाल और दिशाशूल के बारे में भी जानिए।
चंद्रमा चंद्रमा सिंह राशि में संपूर्ण दिवारात्रि है। ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन शुक्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में दोपहर बाद दो उनतालीस से। दिशाशूल शनिवार को पूर्व दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है, पर आज सिंह राशि के चंद्रमा का वास पूर्व दिशा की यात्रा में सम्मुख होगा। ध्यान रखें, यात्रा में सम्मुख चंद्रमा लाभदायक व शुभप्रद माना गया है। राहु काल मध्यमान से प्रातः नौ बजे से प्रातः साढ़े दस बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
तो आइए बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण विषय की ओर और जान लेते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए के बारे में।
शुभ मुहूर्त, उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज किसी शुभ व मांगलिक कार्यादि के शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज प्रातः आठ बजकर दो मिनट से प्रातः नौ बत्तीस तक शुभ तथा दोपहर बारह चौंतीस से शाम पाँच पाँच तक क्रमशः चर, लाभ व अमृत के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं। एवं दोपहर बारह नौ से दोपहर बारह सत्तावन तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
और अब आपको बताते हैं जिन बच्चों का जन्म आज हुआ है, ज्योतिषानुसार उन बच्चों की राशि क्या होगी और उनका स्वभाव कैसा रह सकता है।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम मो, टा, टी, टू आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि सिंह है। सिंह राशि के स्वामी भगवान सूर्यदेव हैं। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक शत्रुजयी, होशियार, प्रत्येक कार्य में निपुण, मृदुभाषी, आकर्षक, विद्यावान, प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से सरकारी काम से संबंध रखने वाले होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग 30 वर्ष की आयु तक होता है। सिंह राशि वाले जातकों को सर्वत्र सभी कार्यों में सफलता व विजय मिलेगी। मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। जल्दबाजी में कोई कार्य ना करें।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र और चौघड़िए आदि के बारे में जाना आपने। उल्लेखनीय है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।